नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में करने वाले हैं कक्षा 10वीं गणित का अध्याय नंबर 2 बहुपद की प्रश्नावली 2.2। लास्ट वीडियो में हमने प्रश्नावली 2.2 का पहले क्वेश्चन का पहला और दूसरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया था। आज की वीडियो में स्टार्ट करेंगे तीसरे क्वेश्चन से। वीडियो लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपका हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, लिखा है कि निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। जो हमें द्विघात बहुपद दिए हैं, इन द्विघात बहुपदों के पहले शून्यक ज्ञात करना है। इसके बाद बेटा हमें शून्यकों और गुणांकों के बीच जो संबंध होता है उस संबंध की सत्यता की जांच भी करनी है। तीसरा प्रश्न आप देख सकते हैं, आपके सामने लिखा है छह एक्स स्क्वायर माइनस तीन माइनस सात एक्स। तो इसको सॉल्व करने वाले हैं, लास्ट तक जरूर बने रहिए। तो यहाँ पे हम सॉल्व करने वाले हैं पहले का तीसरा, पहले का तीसरा प्रश्न सॉल्व करने वाले हैं। प्रश्न है बेटा छह एक्स स्क्वायर माइनस तीन माइनस सात एक्स। तो हम जानते हैं कि कोई भी बहुपद को सॉल्व करने से पहले उसके हम व्यापक रूप में लिखते हैं, और हम जानते हैं बेटा कि द्विघात बहुपद का व्यापक रूप होता है a x square plus b x plus c. मतलब पहले हम सबसे बड़ी घात लिखेंगे, उसके बाद उससे छोटी घात, और लास्ट में हम लिखते हैं अचर पद। तब हम इस बहुपद को कैसे लिख सकते हैं बेटा, छः एक्स स्क्वायर सात एक्स जो पीछे है ये हमारा बीच में हो जाएगा माइनस सात एक्स और माइनस तीन। अब इसको सॉल्व करने से पहले हम यहाँ पे लिखेंगे चूंकि शून्यक ज्ञात करने हैं, क्योंकि शून्यक ज्ञात करना है, इसलिए छः एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस तीन और बराबर में क्या लगा देंगे बेटा, जीरो। अब यहाँ पे बड़े ध्यान से समझिए, सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है इसका गुणा करेंगे हम लास्ट की संख्या के साथ। तो छः गुणे तीन बराबर कितना हो जाएगा बेटा, छः तिहाई अठारह। इसके बाद हम ध्यान देते हैं इस लास्ट वाले चिन्ह पर, यहाँ पे माइनस है, इसका मतलब है बीच वाला पद हमें माइनस करने पे मिलेगा। तो हमें अपने मन से दो ऐसी संख्याएं ढूंढनी है जिनका गुणा करने पे 18 आ जाए और उन्हीं संख्याओं को माइनस करें तो कितना मिल जाए बेटा, सात। तो ऐसी संख्याएं होती हैं दो, गुणे नौ कितना होता है अठारह, और जब नौ में से दो को माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा बेटा सात। तो यहाँ हो जाएगा हमारा छः एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे बेटा नौ एक्स माइनस दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। ब्रैकेट ओपन करेंगे तो इस ब्रैकेट के बाहर वाले चिन्ह पर हम विशेष ध्यान देते हैं। यहाँ माइनस है, इसका मतलब है अंदर के जो साइन है वो चेंज हो जाएंगे, और अगर यहाँ प्लस होगा तो अंदर के चिन्ह नहीं बदलते हैं। तो छः एक्स स्क्वायर माइनस बेटा यहाँ पे नौ एक्स प्लस का है, किसका हो जाएगा माइनस का, दो एक्स माइनस का है, किसका हो जाएगा प्लस का, माइनस तीन बराबर जीरो। अब पहले दो पदों से कॉमन लेना है तो यहाँ से कॉमन लेंगे तीन एक्स, तो क्या बचेगा बेटा यहाँ पे दो एक्स और यहाँ पे बचेगा माइनस तीन। लास्ट के दो पदों से एक कॉमन लेंगे तो यहाँ पे दो एक्स बचेगा और तीन की जगह हमारा तीन रहेगा बराबर जीरो। अब दोनों ब्रैकेट एक से हैं तो इन दोनों को हम केवल एक बार लिखेंगे और तीन एक्स प्लस एक बराबर क्या हो जाएगा जीरो। अर्थात अर्थात दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो या तीन एक्स प्लस एक बराबर क्या हो गया जीरो। अब यहाँ पे हमें x का मान निकालना है तो बेटा देख सकते हो कि माइनस का तीन है, पक्षांतर करेंगे किस में हो जाएगा प्लस में, और दो गुणा में है किस में चला जाएगा बटे में। या यहाँ पे x का मान निकालेंगे तो x बराबर प्लस का एक है, किसका हो गया माइनस का, और तीन गुणा में है किस में चला गया बटे में। अतः अतः बहुपद के शून्यक बहुपद के शून्यक तीन बटे दो और माइनस एक बटे तीन होंगे। अब हम जानते हैं कि हमारे पास जितने शून्यक होते हैं उतने ही संबंध हम शून्यकों और गुणांकों के बीच में बनाते हैं। तो क्या लिखोगे बेटा कि शून्यकों शून्यकों तथा शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध, गुणांकों के बीच संबंध। बेटा यहाँ पे दो शून्यक हैं, एक हमारा तीन बटे दो है और एक माइनस एक बटे तीन है। तब यहाँ पे संबंध कितने बनेंगे? दो संबंध बनेंगे। पहला संबंध क्या होगा बेटा? पहला संबंध होगा शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल बराबर होगा बेटा माइनस एक्स का गुणांक, माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब यहाँ पे हमने जो शून्यक निकाले हैं उनका योगफल करेंगे तो एक शून्यक तीन बटे दो है प्लस एक शून्यक माइनस एक बटे तीन है और बराबर में क्या हो जाएगा बेटा? माइनस एक्स का गुणांक। आप देख सकते हैं एक्स का गुणांक कितना है? माइनस सात, तो हम कितना रखेंगे? माइनस सात बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है बेटा? छः है, तो बटे में कितना आ जाएगा? छः। इसको एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो दो और तीन का एलसीएम हो गया छः, दो से भाग करेंगे तीन बार जाएगा, तीन का तीन से गुणा करेंगे नौ, और यहाँ पे हो जाएगा माइनस तीन से भाग करेंगे दो बार जाएगा, दो का गुणा करेंगे तो माइनस दो बराबर माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा सात बटे छः, नौ में से दो जाएगा तो सात बटे छः बराबर बेटा सात बटे छः। तो पहला संबंध हमारा यहाँ पे सत्य हो गया है। पहला संबंध हमारा क्या हो गया है? सत्य हो गया है। अब हम देखेंगे दूसरा संबंध। दूसरा संबंध क्या होता है बेटा? शून्यकों, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल बराबर किसके बराबर होता है? अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक।
बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। दोनों शून्यकों का गुणनफल करेंगे। एक शून्यक है तीन बटे दो गुणे एक शून्यक है माइनस एक बटे तीन बराबर अचर पद। देख सकते हैं आप अचर पद कितना है बेटा, माइनस तीन। अचर पद कितना है, माइनस तीन। तो यहाँ पे कितना लिखेंगे, माइनस तीन बटे एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वो छः। तीन का एक से गुणा करोगे तो माइनस तीन और तीन का दो से गुणा करोगे छः बराबर माइनस तीन बटे छः। और आप देख सकते हैं कि यह हमारा दूसरा संबंध भी सत्य हो गया है। दूसरा संबंध भी हमारा यहाँ पे सत्य हो गया है। अब हम देखते हैं पहले का चौथा क्वेश्चन। पहले का चौथा क्वेश्चन तो आप देख सकते हैं पहले का चौथा आपके सामने लिखा हुआ है। क्या है बेटा, four u square plus eight u. क्या है बहुपद, four u square plus eight u. तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे देखने के लिए लास्ट तक जरूर बने रहिए। एक एक क्वेश्चन आपको बिल्कुल डिटेल से बारीकी से समझाया जाएगा ताकि आप बोर्ड परीक्षा में अच्छे नंबर ला सकें। तो यहाँ पे हम सॉल्व करने वाले हैं पहले का चौथा। पहले का कौन सा है बेटा, चौथा क्वेश्चन है four u square plus eight u. तो हम वही लाइन लिखेंगे, चूंकि चूंकि शून्यक चूंकि शून्यक ज्ञात करना है, चूंकि शून्यक ज्ञात करना है इसलिए four u square plus eight u बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। अब इसको हम डायरेक्ट कॉमन लेके कर सकते हैं। अगर हम बेटा यहाँ से फोर यू कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, you plus two बराबर जीरो। अर्थात एक बार फोर यू बराबर जीरो कर देंगे या you plus two बराबर जीरो। यहाँ से u का मान निकालेंगे तो जीरो बटे चार हो जाएगा, या यहाँ पे बेटा u बराबर माइनस का दो है, किसका हो जाएगा, प्लस का। भाग करोगे तो u बराबर जीरो, जीरो में किसी भी संख्या का भाग करोगे हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा, या u बराबर माइनस दो। अतः अतः बहुपद के शून्यक बहुपद के शून्यक जीरो तथा माइनस दो होंगे, जीरो तथा माइनस दो होंगे। अब हमें क्या करना है बेटा, शून्यकों, शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध, के बीच संबंध। पहला संबंध क्या होता है बेटा, यहाँ तक तो सभी को क्लियर होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप अपना डाउट हमसे शेयर कर सकते हैं। पहला संबंध होता है शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल बराबर माइनस एक्स का गुणांक, माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। शून्यकों का योगफल का मतलब है जो शून्यक हमने निकाले हैं उनको हमें जोड़ना है। तो पहला शून्यक हमारा जीरो था और दूसरा शून्यक माइनस दो बराबर होगा बेटा किसके, माइनस और एक्स का गुणांक। आप देख सकते हैं एक्स का गुणांक कितना है, आठ है, और एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, चार है। तो एक्स का गुणांक रख देंगे बेटा आठ और एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना हो जाएगा, चार। जीरो को माइनस दो में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस दो बराबर, और माइनस आठ को चार से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस दो। तो पहला संबंध हमारा यहाँ पे सत्य हो गया। अब हम देखते हैं दूसरा संबंध। दूसरा संबंध क्या होता है बेटा, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल बराबर होता है बेटा अचर पद, अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो गुणनफल का मतलब है दोनों शून्यकों का गुणा कर देंगे बेटा, बराबर में अचर पद। तो आप देख सकते हैं कि बहुपद में अचर पद नहीं है, तब इस स्थिति में अचर पद का मान हो जाएगा जीरो बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक होगा चार। जीरो का गुणा किसी भी संख्या के साथ करोगे तो जीरो, और जीरो में किसी भी संख्या का भाग करोगे तो जीरो। यह बेटा हमारा दूसरा संबंध जो है वो सत्य हो गया है।
अब हम देखते हैं पहले का पांचवा बहुपद कैसे हमें सॉल्व करना है, उसको बड़े ध्यान से समझते हैं। वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपका हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके और बिना स्क्रिप्ट किए वीडियो को देखना है। बिल्कुल जैसे आप ऑफलाइन क्लास में किसी टीचर से पढ़ते हो वैसे ही आपको वीडियो भी देखना है ताकि आपका हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो और आप बोर्ड परीक्षा में बेहतर नंबर ला सको। जितना भी हम पढ़ाएंगे उससे एक भी नंबर का क्वेश्चन बाहर नहीं होगा बोर्ड परीक्षा में, इसकी हमारी गारंटी है। केवल आपको ईमानदारी से वीडियो देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करना है। तो अब हम देखने वाले हैं पहले का पांचवा। पहले का पांचवा क्वेश्चन है बेटा टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। आप देख सकते हैं बुक में भी पहले का पांचवा है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। कैसे इसको सॉल्व करेंगे बड़े ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे बेटा हम वही लाइन रिपीट करेंगे, चूंकि चूंकि शून्यक चूंकि शून्यक ज्ञात करना है, चूंकि शून्यक ज्ञात करना है इसीलिए टी स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा फिफ्टीन। अब इसको सॉल्व करने के लिए बराबर में यहाँ पे जीरो लगा देंगे। अब हम अपने मन से थोड़ा इसमें संशोधन करते हैं सॉल्व करने के लिए। तो हमने क्या किया, टी स्क्वायर इस फिफ्टीन को लिखेंगे अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर बराबर जीरो, ताकि यहाँ पे एक फॉर्मूला बन गया है A square minus B square बराबर होता है बेटा ए प्लस बी और ए माइनस बी के। तो यहाँ पे ए का मान कितना हो जाएगा टी और बी का मान कितना हो जाएगा, बी का मान हो जाएगा अंडर रूट पंद्रह। तो बेटा टी प्लस अंडर रूट पंद्रह और टी माइनस रूट पंद्रह बराबर जीरो, अर्थात अर्थात टी प्लस रूट पंद्रह बराबर जीरो या टी माइनस रूट पंद्रह बराबर क्या हो गया बेटा जीरो। यहाँ पे अगर हम टी का मान निकालेंगे तो प्लस का रूट पंद्रह है, किसका हो जाएगा माइनस का, या टी बराबर इसका पक्षांतर करेंगे तो किसका हो जाएगा प्लस का। अतः अतः बहुपद के शून्यक बहुपद के शून्यक माइनस रूट पंद्रह तथा प्लस का रूट पंद्रह होंगे। अब हम इसके गुणांकों और शून्यकों के बीच संबंध जो होते हैं उसकी सत्यता की जांच करेंगे। उसकी सत्यता की क्या करना है बेटा, जांच करना है। तो क्या लिखेंगे, शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध, के बीच संबंध। बेटा पहला संबंध क्या होता है, पहला संबंध होता है शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल बराबर माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब यहाँ पे जो शून्यक हमने निकाले हैं उनको हम जोड़ देंगे। तो पहला था रूट पंद्रह माइनस का और फिर प्लस रूट पंद्रह बराबर माइनस एक्स का गुणांक। तो आप देख सकते हैं बेटा इसमें एक्स वाला तो पद ही नहीं है, तो इसका गुणांक हो जाएगा जीरो और एक्स स्क्वायर का गुणांक एक। कैंसिल किया तो जीरो बराबर जीरो और यह हमारा पहला संबंध सत्य हो गया। इसके बाद अब हम देखेंगे दूसरा संबंध। दूसरा होता है बेटा शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल बराबर अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो शून्यकों का जो गुणनफल है वो हो जाएगा बेटा माइनस रूट पंद्रह गुणे रूट पंद्रह बराबर अचर पद आप देख सकते हैं कि अचर पद कितना है हमारा माइनस पंद्रह, कितना है बेटा माइनस पंद्रह बटे एक। इसका गुणा करोगे तो माइनस पंद्रह बराबर हो जाएगा माइनस पंद्रह के।
और यह हमारा दूसरा संबंध सत्य हो गया। उम्मीद है कि आपको यहाँ तक बेहतर तरीके से समझ में आ रहा होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और यदि कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। इसके बाद पहले का हमारे लास्ट क्वेश्चन बचा है, पहले का छठवां। पहले का छठवां है बेटा तीन x square minus x minus चार। तो हम उसी लाइन को रिपीट करेंगे, चूंकि शून्यक ज्ञात करना है, चूंकि शून्यक ज्ञात करना है इसलिए तीन x square minus x minus चार बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। अब यहाँ पे तीन का गुणा चार के साथ करेंगे तो चार गुणे तीन बराबर हो गया बेटा बारह, और लास्ट का जो चिन्ह है वो माइनस है, इसका मतलब है बीच वाली संख्या हमें माइनस करने पे मिलेगी। तो अब अपने मन से ऐसी दो संख्याएं ढूंढनी है जिसका गुणा करें तो बारह और उन्हीं दोनों संख्याओं को जोड़ दें तो सॉरी घटा दें तो कितना मिले एक। तो ऐसी संख्याएं होती हैं चार गुणे तीन बराबर बारह, और चार में से तीन को घटाओगे तो कितना मिलेगा बेटा एक, मतलब तीन एक्स स्क्वायर माइनस इस एक्स की जगह पे हम लिखेंगे चार एक्स माइनस तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो। अब बेटा ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो तीन एक्स स्क्वायर बाहर माइनस चिन्ह है तो अंदर के सभी चिन्ह बदल जाएंगे, माइनस का चार एक्स हो जाएगा और प्लस का तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो। अब पहले दो पदों से कॉमन लेना है बेटा, तो यहाँ से हमने कॉमन लिया एक्स, एक्स कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा तीन एक्स माइनस चार, और यहाँ से प्लस एक कॉमन लेंगे तो तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो। दोनों ब्रैकेट एक से हैं तो इनको हम क्या करेंगे, एक ब्रैकेट में लिख देंगे तीन एक्स माइनस चार और दूसरे ब्रैकेट में एक्स को और प्लस एक को लिखेंगे, एक्स प्लस एक बराबर जीरो। अर्थात अर्थात तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो या एक्स प्लस एक बराबर क्या हो जाएगा बेटा, जीरो। यहाँ से x का मान निकालोगे तो x बराबर चार माइनस का है, इसका पक्षांतर होगा तो प्लस का हो जाएगा और तीन किसमें आ जाएगा बेटा, बटे में। या यहाँ पे x बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का एक, पक्षांतर करेंगे तो प्लस से किसमें बदल जाएगा, माइनस में। अतः अतः बहुपद बहुपद के शून्यक चार बटे तीन तथा माइनस एक होंगे, माइनस एक होंगे। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम शून्यकों शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध, जो संबंध होते हैं वो सत्य हैं या नहीं है, इसके बारे में हमें बताना है। तो बेटा पहला संबंध होता है शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल बराबर होगा, किसके बराबर होगा बेटा, माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब यहाँ पे बेटा मान रख दो, शून्यकों के योगफल का मतलब है कि हमें चार बटे तीन और प्लस माइनस एक को जोड़ना है। माइनस एक्स का गुणांक देख सकते हैं आप, एक्स का गुणांक क्या है, माइनस का एक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है बेटा, तीन, तो बटे में कितना हो जाएगा तीन। इसके बटे में एक मान के एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा बेटा तीन, ये हो जाएगा चार माइनस तीन बराबर माइनस माइनस प्लस का एक बटे तीन, और चार में से तीन को घटाओगे तो एक बटे तीन बराबर एक बटे तीन। पहला संबंध हमारा यहाँ पे सत्य हो गया है, पहला संबंध हमारा सत्य हो गया है। अब हम बात करेंगे दूसरे संबंध की। तो दूसरा संबंध क्या होता है बेटा, दूसरा संबंध होता है शून्यकों का गुणनफल।
बराबर होना चाहिए अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो शून्यकों के गुणनफल का मतलब है किसका गुणा करना है बेटा, एक शून्य चार बटे तीन और एक माइनस एक बराबर अचर पद। अचर पद आप देख सकते हैं कितना है बेटा, माइनस का चार। अचर पद कितना है, माइनस का चार, तो माइनस का चार और एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन, गुणा करोगे तो माइनस चार बटे तीन बराबर माइनस चार बटे तीन। तो यह हमारा दूसरा जो है संबंध सत्य हो गया है। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़ जाइए। चैनल के साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।